हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। जैसा कि आपको पता है कि भाई जो भी 11th और 12th के टॉपिक है, जो भी लेक्चर वीडियोस है, वो jrtutorials पे ना अपलोड होके कहां पे अपलोड हो रहे हैं, jr college में अपलोड हो रहे हैं। तो अगर अभी तक तुम लोग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों को शेयर कर दो, बता दो कि भाई जो भी जूनियर कॉलेज के जो भी टॉपिक्स हैं, ओके, डजंट मैटर साइंस है, डजंट मैटर कॉमर्स है, सारे के सारे टॉपिक jr college में आएंगे। ओके, यहाँ पे अलग से बात चालू किया गया है तुम्हारे लिए, सिर्फ तुम्हारे लिए। ओके, तो तुमको क्या करना है, थोड़ा सा मेहनत करना है भाई, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि जैसे ही वीडियो अपलोड होगा तुमको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ओके, सो जैसा कि आपको पता है कि we have started the 11th, 11th में ऑलरेडी हम लोग ने एक लेक्चर अपलोड कर लिया है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दूसरे लेक्चर के बारे में। अगर अभी तक नहीं देखा है तो जाओ लेक्चर नंबर 1 देखो, क्योंकि लेक्चर नंबर 1 का कंटिन्यूएशन पार्ट है ये। ओके, सो आज हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Derived Quantity, जो कि ऑलरेडी हम लोग वहां पे डिस्कस कर लिया था थोड़ा बहुत। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे Supplementary Quantity, फिर हम लोग देखेंगे convention for the use of SI unit, फिर हम लोग देखेंगे पारलक्स मेथड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, मेजरमेंट ऑफ लेंथ में आता है ये चीज। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बुक, पेन, खाने पीने का सामान जो भी लेके बैठना है बैठ जाओ। एक शॉर्ट में वीडियो कंप्लीट करना याद रखना, ओके, बीच में पॉज मत देना। चलो, तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे Derived Quantity के डिस्कशन करेंगे। ओके, Derived Quantity क्या होता है, हम लोग ने लास्ट टाइम डिस्कशन कर लिया है, ऑलरेडी देख लिया है भाई। हम लोग ने देखा है कि there are 7 fundamental quantities, 7 तरह के फंडामेंटल क्वांटिटीज है। कौन से क्वांटिटीज है, एक बार मेरे साथ रिवाइज करो फटाफट, फटाफट मेरे साथ रिवाइज करो। That is length, yes, mass, yes, again time, yes, आगे आगे क्या था, next what is fourth one, that is temperature, yes और no, electric current, yes, very good, amount of substance, and the last one is the luminous intensity. These are called as 7 fundamental quantities, 7 basic quantities. अब इन क्वांटिटीज को छोड़ के जो भी क्वांटिटीज बन रही है ना, वो सारी की सारी क्वांटिटीज इसके हेल्प से बन रही हैं। तो जो भी क्वांटिटीज इसके हेल्प से बनेंगी that is called as derived quantity. उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Derived Quantity बोलेंगे। थोड़े बहुत एग्जांपल मैंने तुमको बोले थे कमेंट करने को, और बहुत बेहतरीन तरीके से तुम लोग ने कमेंट किया है, बहुत अच्छी बात है। अगर ऐसी ही प्रैक्टिस करोगे, ऐसी होमवर्क करोगे तो definitely you are going to score good marks. Okay, चलो सो, कुछ क्वांटिटीज देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो let's say एक सिंपल क्वांटिटी का डिस्कशन करते हैं, let's say velocity. तो अगर जनरली हम लोग देखने जाएं तो वेलोसिटी क्या होती है, वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है तुम्हारा that is nothing but distance divide by time.
अब यहाँ पे डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट ये सब पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है, बिकॉज डिस्टेंस अभी बहुत लोग को मन में हो जाएगा सर वेलोसिटी तो डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है। ना ना, ऐसा देखो, वो बाद में जब हम टॉपिक पढ़ेंगे, जब इसके बाद वाला टॉपिक पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर थ्री पढ़ेंगे ना, तब वहां पे हम महत्व देंगे कि भाई डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। ओके, वहां पे तब हम दोनों को डिफरेंशिएट करेंगे। यहां पे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों चीज का मतलब लेंथ होता है। ओके, तो यहां पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ओके, डिस्टेंस बोला तो भी लेंथ होगा, डिस्प्लेसमेंट बोला तो भी लेंथ होगा, हाइट बोला तो भी लेंथ होगा, डेप्थ बोला तो भी लेंथ होगा, थिकनेस बोला तो भी लेंथ होगा, याद रखना। ओके, क्लियर बात समझ आ रहा है? तो अब यहां पे देखो, अब जरा वेलोसिटी को ध्यान से देखो, वेलोसिटी किससे बना हुआ है? वेलोसिटी दो क्वांटिटी से बना हुआ है। पहला क्वांटिटी है लेंथ, और लेंथ को हम लोग ने क्या लिखा है यहां पे, हम लोग ने लिखा है डिस्टेंस, हाँ है ना। तो पहला क्वांटिटी है length and the second quantity क्या है, सेकंड क्वांटिटी है तुम्हारा टाइम। तो लेंथ डिवाइड बाय टाइम किया हम लोग ने, हमको क्या मिला, हमको मिला वेलोसिटी मिला। क्या मिला? वेलोसिटी मिला। यस और नो? ओके, अब यहां पे देखो एक और क्वांटिटी ले लेते हैं, लेट्स से वॉल्यूम। वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? That is length into breadth into height, हाँ या ना? These are the formula for volume. भाई मैंने बताया लेंथ मतलब क्या लेंथ, ब्रेथ मतलब क्या लेंथ, हाइट मतलब क्या लेंथ, भाई तीनों के तीनों लेंथ होगा, यस और नो। मतलब यहां पे अगर मैं लेंथ को तीन बार मल्टीप्लाई कर दूं तो I will get the volume. इसलिए इसका यूनिट क्या होता है, मीटर क्यूब होता है, यस और नो। इसका यूनिट क्या होता है, मीटर क्यूब होता है। धीरे धीरे यूनिट भी रिकॉल करना चालू कर दो। वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है, that is metre per second. मतलब ऊपर लेंथ है ना, तो लेंथ का यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर, नीचे टाइम है तो टाइम का यूनिट क्या हो जाएगा, सेकंड, तो मीटर पर सेकंड। ये हम लोग एसआई यूनिट की बात कर रहे हैं। ओके, अब ध्यान दो, लेट्स से डेंसिटी, डेंसिटी भी एक Derived Quantity है। डेंसिटी क्या होता है, that is mass by volume. तो मास भाई क्या हो जाएगा, दैट इज केजी, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, दैट इज मीटर क्यूब। तो केजी मीटर क्यूब, यस और नो। डेंसिटी का यूनिट क्या हो जाएगा, केजी मीटर क्यूब। अब डेंसिटी किससे बनी हुई है, मास से बनी हुई है और वॉल्यूम से बनी हुई है। मतलब भाई ये भी क्या हो रहा है, डेंसिटी भी एक Derived Quantity है। मैं बता रहा हूं सेवन क्वांटिटी को छोड़ दो, अब उसको छोड़ के दुनिया की जो भी क्वांटिटीज तुमको दिख रही हैं, ओके, डेंसिटी ले लो, मा ये फोर्स ले लो, मोमेंटम ले लो, पावर ले लो, वर्क ले लो, एनर्जी ले लो, कोई भी क्वांटिटीज तुम ले लो, ओके, सारी की सारी क्वांटिटीज को क्या बोला जाता है, Derived Quantity बोला जाता है। यस और नो, बात समझ आ रही है कि नहीं समझ आ रही है? अब एक साथ तुमको Derived Quantity रटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे तुम्हारा चैप्टर खत्म होते जाएगा, जैसे जैसे तुम chapter number one, chapter number two, chapter number three, chapter number four, जैसे जैसे तुम आगे आगे पढ़ते जाओगे वैसे वैसे तुमको सारी क्वांटिटीज क्लियर होते जाएंगी। जैसे अगर मैं मान बता लूं तुमको कि टॉर्क, ओके, टॉर्क क्या होता है, टॉर्क होता है that is force, it is a cross product of position vector and force.
तो यहाँ पे तुम कंफ्यूज होना चालू हो जाओगे, सर टॉर्क पोजीशन वेक्टर क्या होता है, सर फोर्स क्या होता है। फोर्स जो कि हालांकि तुमने पढ़ा है फिर भी तुम कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो गए। तो जैसे जैसे हम चैप्टर्स पढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे हम चैप्टर्स के अंदर आगे बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे एक एक करके नई नई क्वांटिटीज हम सीखते जाएंगे। ओके, याद रखना तुमको सिर्फ पता होना चाहिए दैट सेवन बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज, वो सात बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज तुमको पता है ना, तुम सारी क्वांटिटीज जान जाओगे। और ज्यादा करके तुमको काम कौन कौन सी क्वांटिटीज आएगी, दैट इज फोर्स। फोर्स बहुत ज्यादा काम आएगा तुमको। फोर्स क्या होता है, that is mass into acceleration, हाँ या ना। तुमको मोमेंटम काम आएगा। मोमेंटम क्या होता है, that is mass into velocity, yes और नो। तुमको पावर काम आएगा, तुमको वर्क काम आएगा। वर्क क्या होता है, that is force into displacement. तुमको पावर काम आएगा। पावर क्या होता है, that is work by time. Okay, these are the these are the quantities. ये कुछ Derived Quantities है जो तुमको काम आएंगी ज्यादा, बोलते हैं ना ज्यादा पैमाने पे तुम उसको यूज करोगे, okay, as compare to other quantities. Okay, but हाँ, इसको याद नहीं हो रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक बार में याद नहीं होगा। जितना तुम हैबिचुअल करोगे, जितना तुम टाइम टू टाइम रोज टाइम दोगे और रोज पढ़ोगे, तब तुमको चीजें और बेहतरीन तरीके से याद हो जाएंगी। क्लियर बात समझ आ रहा है? तो ये दीज आर ऑल क्वांटिटीज. इसके अलावा अगर तुमको कुछ क्वांटिटीज पता है तो let me know in the comment box. Okay, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि भाई ये ये क्वांटिटीज है, this quantity is called as derived quantity. Clear बात समझ आ गई? हम लोग ने तीन तरह की क्वांटिटीज, हम लोग ने दो तरह की बेसिकली क्वांटिटीज देख ली है। एक हम लोग ने देखा fundamental quantities which is called as basic quantities, एक हम लोग ने देखा Derived Quantities. ओके, एक और नेक्स्ट टाइप की क्वांटिटीज है which is called as supplementary quantities. Okay, और सप्लीमेंट्री यूनिट्स। ओके, मतलब सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज, उसके क्वांटिटीज का जो यूनिट होता है उसको हम लोग बोलते हैं सप्लीमेंट्री यूनिट्स। ओके, तो क्या होता है ये सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज? ये ऐसी क्वांटिटीज हैं जो हमको हेल्प करती हैं। क्या करती हैं? हेल्प करती हैं, याद रखना। ओके, ये ज्यादा यूटिलाइज नहीं होती, इसको अलग से हम कहीं नहीं पढ़ते, बट इसको साथ में पढ़ते हैं। ओके, दो तरह की सप्लीमेंट्री एंगल क्वांटिटीज हैं, एक है हमारे पास प्लेन एंगल और एक है हमारे पास सॉलिड एंगल। अब प्लेन एंगल तुमको पता है भाई क्या होता है? प्लेन एंगल बोले तो दो लाइन के बीच का एंगल। जैसे मान लो कि ये एक लाइन है, ये एक लाइन है, इनको अगर मैं ज्वाइन कर दूंगा, इनको अगर मैं इंटरसेक्ट करूंगा तो ये जो एंगल बनेगा this is called as plane angle. या फिर मान लो कि आ, कोई भी दो, ये मान लो कि ये प्लेन है, ये एक प्लेन है और ये एक प्लेन है, अब इनके बीच का एक एंगल बन रहा है बराबर, ये जो एंगल है it is called as plane angle. Okay, तो प्लेन एंगल हम लोग ने पढ़ा है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सुना है हम लोग ने, मैथ्स में सुना है, टेंथ में पढ़ा है, नाइन्थ में पढ़ा है, एट्थ में पढ़ा है। तो प्लेन एंगल पे ज्यादा हमको कंफ्यूजन नहीं है। ओके, प्लेन एंगल क्या होता है? The angle between, the angle between two line और टू प्लेन, हाँ या ना भाई, दो लाइन या फिर दो प्लेन जब एंगल बनाएंगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Is called as plane angle.
और जनरली इसका यूनिट क्या होता है, what is the SI unit? SI unit अब बहुत लोग बोलेंगे सर डिग्री, डिग्री नहीं है, इसका एसआई यूनिट होता है रेडियन, ऑलवेज रिमेंबर, ओके। इसका एसआई यूनिट होता है रेडियन, जिसको हम लोग आर ए डी से लिखते हैं, okay. The unit for the plane angle is radian, याद रखना डिग्री नहीं है, okay, degree is not a SI unit. हम लोग लिखते हैं बड़ा इसको 30 डिग्री लिखते हैं, बट ये इसका एसआई यूनिट नहीं है, इसको रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ता है। और रेडियन में कैसे कन्वर्ट करते हैं तुम लोग ने मैथ्स में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो यहां पे देख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फर्स्ट चैप्टर में है। अगर तुम रेडियन से कन्वर्ट कर रहे हो किससे, डिग्री में, सॉरी डिग्री से कन्वर्ट कर रहे हो, डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट कर रहे हो, डिग्री से किसमें, रेडियन में, तो ऑलवेज रिमेंबर क्या करना है, तुमको मल्टीप्लाई करना है टू पाई बाय वन एटी से। डिग्री को क्या करना है, डिग्री को, डिग्री को मल्टीप्लाई करना है किससे, टू पाई बाय वन एटी से। तो ये किसमें मिल जाएगा, ये तुमको मिल जाएगा किसमें, रेडियन में मिल जाएगा। किसमें मिल जाएगा, रेडियन में मिल जाएगा, याद रखना। और अगर मान लो तुमको रेडियन से डिग्री में करना है तो मल्टीप्लाई बाय 180 डिवाइड बाय 2 पाई, 180 डिवाइड बाय 2 पाई ये करना। और यहाँ पे पाई का वैल्यू जो पुट करना वो पुट करना 3.14, ओके। पाई का वैल्यू क्या पुट करोगे, 3.14, तो ऑब्वियसली तुमको मिल जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डिग्री से तुम रेडियन में कन्वर्ट हो जाओगे। और याद रखना हम लोग को फिजिक्स में ज्यादा डिग्री से ज्यादा रेडियन यूज आता है। अगर तुम मैथ्स में देखोगे तो मैथ्स में डिग्री बहुत इस्तेमाल होता है, बट फिजिक्स में रेडियन बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, ओके। तो रेडियन में उसको कन्वर्ट करने की कोशिश करना, ओके। क्लियर बात में आ रहा है? ये चीज तो बहुत सिंपल है, प्लेन एंगल अपने को समझ में आ गया, भाई ये प्लेन एंगल है, ये टीटा है, ज्यादा करके हम लोग उसको टीटा से रिप्रेजेंट करते हैं या फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, ये सुनो। अब बात करेंगे, अब डिस्कशन करेंगे which is called as solid angle, okay. What is this solid angle, okay. ये हम लोग ने पहली बार सुना है कि भाई सॉलिड एंगल क्या होता है, ओके। जनरली सॉलिड एंगल क्या होता है, कोई भी एक सॉलिड ऑब्जेक्ट इमेजिन कर लो, लेट्स से ये, ये बॉटल हम लोग इमेजिन कर लेते हैं कि ये हमारे पास एक बॉटल है, इमेजिन दिस बॉटल, या फिर मान लो वी हैव दिस रिमोट, हमारे पास ये रिमोट है, रिमोट को इमेजिन करते हैं। अब ये रिमोट को देखने के लिए just imagine, just observe the four corner, ये चारों कॉर्नर को इमेजिन करो। अब जब तुम ये चारों कॉर्नर को देखोगे तो तुम्हारी आंखें है ना चार रे बना रही है, ये चारों कॉर्नर को देखने के लिए ऐसे चार रे बना रही है, बराबर, ओके। अब ये जो चार रे है, ये जो पूरा एंगल दिख रहा है तुमको, ये पूरे चार रे का जो एंगल दिख रहा है ना, this is called as solid angle. इसको बोलते हैं सॉलिड एंगल। मतलब किसी भी थ्री डी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए तुम्हारी आंखें जो रेज बनाती है, तुम्हारी आंखें जो एंगल बनाती है, that is called as solid angle, okay. Let's say कि भाई यहां पे एक ऑब्जेक्ट है, थ्री डी ऑब्जेक्ट है, और लेट्स से यहां पे तुम ऑब्जर्वर हो, अब तुम उसको देख रहे हो, तो अब देखने के लिए क्या होगा, यहां पे अगर तुम जनरली देखो तो भाई तुम ऐसे चार चारों कॉर्नर को ऑब्जर्व करोगे, उसके उसके चारों कॉर्नर को ऑब्जर्व करोगे, बराबर, चारों कॉर्नर को उसके ऑब्जर्व करोगे, यस और नो। अब उस चारों कॉर्नर को जब तुम ऑब्जर्व कर रहे हो ना, तो क्या हो रहा है, जब तुम उसके चारों कॉर्नर को ऑब्जर्व कर रहे हो ना, तो यहाँ से एक थ्री डी एंगल बन रहा है। क्या बन रहा है? थ्री डी एंगल बन रहा है। ओके, ध्यान से देखो। ओके, ऐसे कुछ बन रहा है, ऐसे ऐसे दिख रहा है, ऐसे। ये जो एंगल बन रहा है ना, ये जो एंगल बन रहा है ना, this is called as solid angle. और इसको हम लोग जनरली रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा से। तुमने ओमेगा रिप्रेजेंट किया रहेगा, तुमने यूज किया रहेगा रेजिस्टेंस दिखाने के लिए। यहाँ पे हम लोग सॉलिड एंगल के लिए रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा। क्या रिप्रेजेंट करते हैं? ओमेगा रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, क्लियर बात सुना रहा है? अब सॉलिड एंगल क्या होता है? सॉलिड एंगल होता है भाई the angle enclosed by the whole body. Okay, अब यहां पे अगर हम लोग देखने जाए तो यहां पे एक रिलेशन है, तुमने मैथ्स में पढ़ा होगा, अगर याद है तुमको रिलेशन, तो क्या रिलेशन है देखो जरा, वो रिलेशन तुमको याद करा देता हूं। अगेन बहुत सारी चीजें तुम मैथ्स में रिवाइज करते हो तो इसलिए कभी मैथ्स को छोड़ना नहीं है। ओके, वो रिलेशन क्या है? रिलेशन है भाई आर्क लेंथ हमेशा बराबर होता है किससे? रेडियस इनटू एंगल सबटेंडेड। याद आया कुछ फॉर्मूला? तुमने मेरे ख्याल से टेंथ में भी पढ़ा होगा ये चीज। आर्क लेंथ बोले तो ये वाला लेंथ, लेस से इसको एस ले लो, लेस से ये तुम्हारा रेडियस आर हो गया और ये तुम्हारा एंगल थीटा हो गया। तो we have the relation, क्या रिलेशन है? That is S equals to R theta. हाँ या ना, ये रिलेशन हम लोग ने पढ़ा है, where S is nothing but your arc length, yes और नो, जिसको हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं। R is nothing but your radius vector. Okay, generally हम वेक्टर क्वांटिटी जब पढ़ेंगे तब मैं तुमको बताऊंगा ये कैसे लिखा जाता है। और theta is nothing but your angle subtended, yes और नो, इसको ऑब्जर्व करने के लिए कितना एंगल लगा। उसी तरह यहां पे सॉलिड एंगल का भी एक रिलेशन है, एंड that solid angle का रिलेशन क्या होता है? That is d omega is equals to d A by R square, where d omega is nothing but a angle, solid angle, and dA is nothing but area enclosed. Okay, area enclosed मतलब ये भाई कितना एरिया, ये जो एंगल है, ये एंगल कितना एरिया, जैसे मान लो ये मुट्ठी है, ये मुट्ठी को देखने के लिए मेरी आंखों को ऐसा रेज बनाना पड़ेगा, यस और नो। तो ये कितना एंगल, ये जो एंगल है ये कितने एरिया को एनक्लोज्ड कर रहा है, that is called area enclosed. Okay, अब मान लो अगर मैं बात करूं स्पीयर, तो स्पीयर को देखने के लिए पूरा स्पीयर का जो एंगल होता है वो कितना होता है, पूरा स्पीयर का जो एरिया होता है वो कितना होता है, that area is nothing but four pi r square. तो for sphere, for enclosed, for enclosed sphere, sphere का एरिया क्या होता है, that is four pi r square. तो डी फाई क्या हो जाएगा, that is four pi r square, नीचे आर स्क्वायर है, r square r square get cancel, that is solid angle for sphere is four pi. Okay, sphere के लिए जो एंगल होगा वो कितना होगा, solid angle, that will be four pi. कितना होगा वो, फोर पाई होगा। बात समझ आ रहा है? इसका जो यूनिट होता है वो क्या होता है, वो होता है स्टीरेडियन। ओके, उसको हम लोग कैसे लिखते हैं, उसको हम लोग लिखते हैं स्टीरेडियन।
ओके, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। एसआई यूनिट इज, और उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एसआर से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एसआर से। अगर उसको पूरा लिखेंगे तो स्टी रेडियन लिखते हैं, अगर शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो एसआर लिखेंगे। यहां पे हम लोग पूरा लिखते हैं रेडियन, ओके, और अगर शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो आरएडी लिखेंगे। क्या लिखेंगे? आरएडी लिखेंगे। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? ओके, समझ में आया what is plane angle and what is your solid angle everyone? Okay, ये, ये ऐसी यूनिट है, याद रखना, ये ऐसी क्वांटिटीज है जिनके पास मात्र सिर्फ यूनिट होता है, इनके पास डायमेंशन नहीं होता। क्या होता है dimension? We will talk about in next lecture, हम बात करेंगे। ओके, तो ये याद रखना कि भाई ये ऐसी यूनिट है, ये अकेला एक ऐसी यूनिट है, मतलब अकेला एक ऐसी क्वांटिटी है जिनके पास सिर्फ यूनिट है, इनके पास डायमेंशन नहीं होता, याद रखना। ओके, बाकी सारी क्वांटिटीज के पास यूनिट भी होता है और डायमेंशन भी होता है। और मान लो किसी किसी के पास यूनिट नहीं है तो डायमेंशन भी नहीं होगा, बट इनके पास यूनिट तो है बट डायमेंशन नहीं है। ओके, क्लियर बात समझ में आ गई एवरीवन? चलो आगे की कहानी देखते हैं। Next is convention for the use of SI unit. अब एसआई यूनिट को हम लोग कैसे लिखें? ओके, कुछ लिखने का तरीका है, हमको बताना है भाई कैसे लिखें। ओके, तो जनरली अगर हम लोग देखने जाए तो कुछ चार पांच मेथड है, चार पांच तुम लोग बोल सकते हो नॉर्म्स है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। भाई तुम इस तरह लिख सकते हो, इस तरह नहीं लिख सकते। जैसे कि अगर पहला रूल देखने जाऊं तो पहला रूल क्या बोलता है कि अगर तुम यूनिट को पूरा सेंटेंस, पूरा उसका नाम लिख रहे हो, लेट्स से तुम लिखते हो फाइव न्यूटन, तो अगर तुम पूरा का पूरा फाइव न्यूटन लिख रहे हो ना, तो पूरा न्यूटन जो लिखोगे वो स्मॉल लेटर में लिखोगे, तुम लोग कैपिटल लेटर में नहीं लिख सकते। मतलब तुम्हारा जो पहला है ना ये ऐसा, ये गलत हो जाएगा, this is wrong, this is wrong and this is correct. Okay, मतलब तुम क्या करोगे भाई, कैपिटल लेटर से स्टार्ट नहीं करोगे। अब मान लो तुमको सिर्फ सिंबल लिखना है, सिर्फ सिंबल लिखना है तो तुम क्या करोगे, फाइव न्यूटन। अब तुम लोग कैपिटल लिखोगे, अब ये सही है। अब अगर ऐसा लिखोगे फाइव स्मॉल एन तो ये गलत हो जाएगा। ओके, क्लियर बात समझ आ रहा है? मतलब अगर वो आ, ये है आ, क्या बोलते हैं, आ, किसी साइंटिस्ट का नाम है, तो किसी साइंटिस्ट का नाम है तो कैपिटल में आएगा, याद रखना। ओके, अगर तुम लोग ने साइंटिस्ट का नाम छोटा लिख दिया तो वो गलत हो जाएगा। जैसे जूल हो गया, ओके, न्यूटन हो गया, वैट हो गया, टेस्ला हो गया। ओके, ये जो ये जो सरनेम्स है ना, ये ये जो भी नाम है ना, ये साइंटिस्ट के नेम है, ये एक नाउन है। तो नाउन का अगर तुम पहला लेटर लिख रहे हो तो दैट शुड बी कैपिटल।
और अगर तुम उसका पूरा नाम लिख रहे हो तो दैट शुड बी स्मॉल, वो क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। अगर न्यूटन लिख रहे हो तो पूरा न्यूटन तुमको छोटा लिखना है। अगर तुम बड़ा लिखोगे तो याद रखना सिर्फ सिंगल लेटर लिखना, उसका पहला नाम लिखना, पूरा नाम मत लिखना। ये एक पहली कहानी हो गई। फिर ऐसा और भी रूल्स है, जैसे मान लो प्लूरल फॉर्म नहीं होना चाहिए। जैसे मान लो कि तुम लिखते हो ट्वेंटी न्यूटन्स, तो ट्वेंटी न्यूटन्स नहीं आना चाहिए, लास्ट में एस नहीं आना चाहिए, एस आएगा तो गलत हो जाएगा। इसका मतलब हो गया न्यूटन सेकेंड, इसका मतलब क्या हो गया newton second, S stands for second, वो टाइम के लिए स्टैंड होता है, तो न्यूटन्स नहीं होना चाहिए। ओके, कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं आना चाहिए, तो ये गलत हो जाएगा। तो ऐसा नहीं, सिर्फ ट्वेंटी न्यूटन लिखा, that is good. Full stop नहीं आना चाहिए भाई, वहां पे तुम ट्वेंटी न्यूटन लिखने के बाद फुल स्टॉप का हैबिट होता है, वो नहीं होना चाहिए, वो गलत हो जाता है। ओके, तो वो सब चीजों का ध्यान दो। फिर मान लो अगर कॉम्बिनेशन है, बहुत सारे यूनिट्स का कॉम्बिनेशन है, लेट्स से कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन है that is joule per second per metre, मान लो ऐसा कुछ तो कॉम्बिनेशन है। तो कॉम्बिनेशन में एक चीज ध्यान देना है कि भाई तुम लोग ज्यादा करके सिंबल यूज करो, ओके, उसका फुल नेम यूज मत करो, सिंबल यूज करो। अब यहां पे देखो मैंने क्या गलती कर दी, मैंने गलती कर दी, मैंने जूल जो स्टार्ट किया वो कैपिटल से स्टार्ट किया, जो कि गलत है भाई। हमको ये किससे स्टार्ट करना है, स्मॉल से स्टार्ट करना है। और ये भी गलत है, ये जो पूरा लिखा है ना ये भी गलत है, इसको कुछ ऐसे लिखो that is joule per second per metre. अब ये सही है, this is the correct form, this is the correct form. इसको ये भी करेक्ट है, ऐसा नहीं कि ये गलत है, बट इसको यूटिलाइज मत करो, ये ज्यादा करेक्ट नहीं है, उससे ज्यादा करेक्ट ये है। ओके, तो उसको रेशियोज के फॉर्म में बढ़िया लिखो, या फिर ऐसे लिखो, या फिर तुम इसको और एक तरीके से लिख सकते हो, that is joule second inverse metre inverse, ऐसे भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। जो चीज डिनोमिनेटर में होती है वो हमको पता है कि भाई वो ऊपर जाके क्या हो जाती है, इनवर्स हो जाती है। तो joule second inverse metre inverse ऐसे लिखोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ आ रहा है, हाँ या ना? तो कुछ मेथड है भाई, ये ये रूल्स एंड रेगुलेशन है। अगर तुम टेक्स्ट बुक में एक बार रीड करोगे ना तो बहुत सारे चार पांच मेथड है, वो एक बार रीड कर लो, तुमको समझ में आ जाएंगे भाई ये करना चाहिए और ये हम लोग को नहीं करना चाहिए। उसमें से हम लोग ने तीन चार डिस्कस कर लिए हैं। ओके, यही मेन है, इसी चीज पे अपने को ध्यान देना, बाकी उतना और चीजों पे ध्यान नहीं देना। हाँ, एक और चीज पे ध्यान दे दो, जैसे रेशियोज के फॉर्म में आता है, जैसे मान लो कि हम लोग कुछ ऐसे वैल्यू लिखते हैं, जैसे फाइव माइक्रोमीटर है, तो माइक्रो का कन्वर्जन क्या होता है, माइक्रो का कन्वर्जन होता है five into ten raise to minus six metre, बराबर। तो माइक्रोमीटर को मैंने कन्वर्ट कर दिया, that is five into ten raise to minus six metre. अब बहुत लोग को क्या होगा, माइक्रो का मतलब होता है दो बार मिली या फिर दो बार मिनी, तो दो बार मिनी मत लिखो, दैट इज रॉन्ग. ओके, अब दो बार मैं मिनी लिखूंगा, मैं ऐसे लिखूंगा that is five into ten raise to minus three mini into ten raise to minus three mini, ये गलत हो जाएगा। ओके, एक ही कन्वर्ट करो, या फिर माइक्रो को पूरा का पूरा मीटर में कन्वर्ट कर दो, या फिर माइक्रो को पूरा का पूरा मिली में कन्वर्ट कर दो। ओके, दो कन्वर्जन नहीं होने चाहिए एक ही स्टेटमेंट में, वो चीज का ध्यान देना थोड़ा सा। ओके, और अगर तुमको अभी तक कन्वर्जन याद नहीं है तो मैं साइड में लिख देता हूं कन्वर्जन, और वो याद कर लो, बहुत काम की चीज है, वो अपने को कहीं ना कहीं काम आने वाली है, याद रखना। ओके, तो मैं एक बार कन्वर्जन, सारे के सारे कन्वर्जन लिख देता हूं, तुम याद कर लेना सारे के सारे कन्वर्जन। ओके, कुछ बेसिक कन्वर्जन है जो तुमको पता है, that is 1 KG is equals to ten raise to three gram. अब तुम लोग को 1000 याद होगा, ओके, तो 1000 अब याद मत करो, अब उसको थोड़ा सा अलग वे में याद करना चालू करो, पावर के वे में याद करना चालू करो, रेस टू के वे में याद करना चालू करो। ओके, तो 1 KG is equals to ten raise to three gram. Next, 1 metre is equals to ten raise to three M M. Okay, 1 metre is equals to ten raise to six micrometre. Micro को हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। 1 metre is equals to ten raise to six, ten raise to nine nanometre. Nanometre को हम लोग एन एम लिखते हैं। ओके, क्लियर बात समझ आ गया। फिर आ, और क्या है, मिली के लिए भी सेम कन्वर्जन है, अगर हम लोग मिली के लिए कन्वर्ट करेंगे तो सेम कन्वर्जन है। फिर मेगा के लिए, okay, 1 raise to mega metre, तो मेगा मतलब ten raise to six metre. Okay, mega मतलब ten raise to six. Okay, मान लो गीगा है, गीगा मीटर, ओके, गीगा मीटर है तो गीगा के लिए हम लोग यूज करते हैं ten raise to nine. Okay, और किलो के लिए तुमको पता है किलो रहा तो टेन रेस टू थ्री। तो दीज आर द कन्वर्जन जो तुमको काम आने वाले हैं, इसको ऐसे भी याद कर सकते हो। अब अगर 1 metre is equals to ten raise to minus three, ten raise to three M M है तो 1 एम एम किसके बराबर होगा, 1 एम एम बराबर होगा ten raise to minus three metre के। यही, यही चीज वहां चला जाएगा, बराबर। वही सेम 1 माइक्रोमीटर बराबर होगा, 1 माइक्रोमीटर किसके बराबर होगा, 1 माइक्रोमीटर बराबर होगा that is ten raise to minus six metre के, है ना, समझा कि नहीं। 1 नैनोमीटर बराबर होगा ten raise to minus nine metre के। तो ये कन्वर्जन है, जो कन्वर्जन तुमको दिमाग में बैठा के रखना है क्योंकि बहुत ज्यादा काम आने वाला है। इलेवन ट्वेल्थ में फिजिक्स में सिर्फ कन्वर्जन काम आने वाला है तुमको, तो ये चीज पे थोड़ा ध्यान दे देना। ओके, इसके अलावा भी बहुत कन्वर्जन है, धीरे धीरे कन्वर्जन पढ़ना चालू कर दो। जैसे टाइम के लिए है, ओके, जैसे केजी के लिए और है, ओके, लीटर और इसका कन्वर्जन है, ओके, तो वो सब पढ़ना चालू कर दो। एरिया का कन्वर्जन है, वॉल्यूम का कन्वर्जन है, धीरे धीरे वो अपने आप पढ़ना चालू कर दो तो तुमको बहुत काम आएगी वो चीजें। क्लियर बात समझ आ गई एवरीवन? ओके, तो इसके अलावा अगर तुमको कुछ और पॉइंट मिलता है जब तुम टेक्स्ट बुक में रीड करोगे तो let me know in the comment box, comment box में बताना है, ये तुम्हारा होमवर्क है। अब तुम लोग बोलोगे सर सार, सारा चीज तो आप होमवर्क दे रहे हो, कुछ तो पढ़ा ही नहीं रहे हो। देखो कंडीशन ये है कि ये चीज मैं पढ़ाऊंगा ना, उससे अच्छा तुम समझोगे जब तुम उसको एक बार रीड करोगे, and that is very important. Okay, अगर तुम सारा का सारा मुझ पे डिपेंडेंट रहोगे तब तुम कुछ नहीं करोगे, तुम कुछ नहीं करोगे तो ऑब्वियसली तुम आओगे सिर्फ देखोगे चले जाओगे। ये गलत बात है, ये हैबिट मत रखो। किसी का भी वीडियो देखो, कहीं से भी पढ़ो, इंपॉर्टेंट ये है कि भाई खुद से पढ़ो। ओके, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चीज पे थोड़ा ध्यान रखना। ओके, चलो आगे कहानी पढ़ते हैं, that is called measurement of larger distance. Okay भाई, हम छोटे डिस्टेंस कैसे मेजर करते हैं? लेंथ हमको पता है भाई, स्केल आता है, मेजरिंग टेप आता है, उससे हम लोग मेजर कर लेते हैं। ओके, वो एक डेफिनेट डिस्टेंस के लिए। अब मान लो कि यहां से मेरे को, अ, स्टार तक का डिस्टेंस, एक मान लो दूसरा कोई स्टार है या फिर कोई दूसरा प्लैनेट है, वहां तक का डिस्टेंस नापना है। ओके, तो वो डिस्टेंस कैसे नापेंगे? वो हम लोग, अ, टेप लेके तो जाएंगे नहीं वहां पे, तो वहां पे, अ, वहां का डिस्टेंस नापने के लिए there is a method called as parallax method. क्या होता है? पैरेलैक्स मेथड होता है। What do you mean by parallax? Parallax होता है कि भाई ऑब्जेक्ट का shifting with respect to observer. Okay, इसका मतलब क्या है? लेट्स से तुम अपना थंब आगे करो, एवरीवन, सब लोग जो जो वीडियो देख रहे हैं सब लोग ये करेंगे, थंब आगे करो, एक आंख बंद करो, तुम्हारा थंब तुमको दिख रहा होगा। अब क्या करो, ये आंख खोल दो और ये आंख बंद करो, तुम लोग देखो तुम्हारा जो ऑब्जेक्ट है, तुम्हारा जो थंब है वो थोड़ा सा शिफ्ट हुआ रहेगा। जब तुम लोग एक आंख बंद करोगे ऑब्जेक्ट देखोगे, और जब तुम ये वाला आंख बंद करके इससे देखोगे ना, तुम्हारा थंब थोड़ा सा शिफ्ट हुआ होगा। This shifting of object with respect to observer is called as parallax. और यही मेथड हम लोग इस्तेमाल करते हैं to measure the long distance, to measure the long distance. Okay, let's say कि भाई दिस इज अर्थ, ये तुम्हारा अर्थ है, और लेट्स से यहां पे कोई बहुत दूर कोई स्टार है या फिर कोई प्लैनेट है, लेट्स से यहां पे कोई दूर बहुत या फिर कोई दूर में एकदम स्टार या फिर कोई प्लैनेट है, वो तो पॉइंट जैसे ही दिखेगा, वो स्टार हो या फिर कोई प्लैनेट हो, अपने को तो एक डॉट जैसा दिखेगा। ओके, यस और नो? तो लेट्स से उसका नाम हम लोग एस रख देते, क्या रख देते? एस रख देते। अब क्या हुआ, अब हम लोग ने क्या किया, अब हम लोग ने यहां पे ये अर्थ है, ओके, अर्थ का ये जो पार्ट है ये B, that is diameter. Okay, ये जो बी है ये है डायमीटर ऑफ अर्थ, है ना। अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों diametrically opposite point, let's say A and B, यहां पे दो डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट है, लेट्स से एक तुम्हारा नॉर्थ पोल हो गया, एक तुम्हारा साउथ पोल हो गया, यस और नो? तो दोनों अपोजिट है, एक यहां पे है तो दूसरा पॉइंट यहां पे। अब ये दोनों क्या करेंगे, एक बार यहां पे, अ, ये लगाएंगे, सैटेलाइट लगाएंगे और इस प्लैनेट को या फिर इस स्टार को ऑब्जर्व करेंगे, और एक बार वही सेम काम करेंगे यहां पे रख के, सेम ऑब्जर्व करेंगे यहां पे, बराबर, ये स्टार को ऑब्जर्व करेंगे आप। जब दोनों जगह से ये स्टार को ऑब्जर्व करेंगे ना, तो भाई यहां पे एक एंगल बनेगा, and this angle is called as theta and this theta is called as parallax angle. इसको क्या बोलते हैं? पैरेलैक्स एंगल बोलते हैं। यस और नो? अब ये पैरेलैक्स एंगल मिल गया मेरे को। अब मुझे पता है भाई यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस होगा वो सेम डिस्टेंस यहां से यहां तक का होगा। तो लेट्स से ये वाले डिस्टेंस को डी ले लेते हैं, कैपिटल डी। तो कैपिटल डी क्या है? कैपिटल डी है that is distance between observer and star.
बराबर। कैपिटल डी क्या हो गया? कैपिटल डी हो गया तुम्हारा distance between observer and star, yes और नो? ओके, अब ध्यान से अगर हम लोग देखेंगे, ध्यान से अगर हम लोग देखेंगे तो सेम कहानी अगर हम लोग लगाएंगे तो ये तुम्हारा आर्क लेंथ हो गया, यस और नो। अब सिंस तुम्हारे लिए ये ऑब्जेक्ट इतना छोटा है कि तुम इसको आर्क लेंथ पकड़ो या फिर इसको आर्क लेंथ पकड़ो, दोनों सेम ही चीज होगा, यस और नो, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस बहुत बड़ा है, तो तुम इसको आर्क लेंथ पकड़ो या फिर इसको आर्क लेंथ पकड़ो, दोनों सेम चीज है। तो ये तो अपने को पता नहीं है, अपने को ये डिस्टेंस पता है, तो अपन इसको आर्क लेंथ पकड़ेंगे। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं that is arc length. Arc length कितना है? बी। आर्क लेंथ बराबर होता है, हमको फॉर्मूला पता है ना, हम लोग ने अभी लिखा, आर्क लेंथ बराबर होता है, क्या होता है बराबर? रेडियस इनटू एंगल सबटेंडेड, हाँ या ना? तो रेडियस क्या हो जाएगा देखो जरा, अगर ये आर्क लेंथ पकड़ते हैं तो ये रेडियस हो गया, that is capital D, capital D radius हो गया, and what is theta subtended, that is yes और नो। तो यहां से जो कैपिटल डी है वो कैपिटल डी क्या मिलेगा, that is B by theta. Capital D क्या मिलेगा, कैपिटल डी मिलेगा, that is B by theta, हाँ या ना। And this is nothing but, भाई बी मेरे को पता है, बी क्या है, that is diameter of earth, जो कि मुझे नोन रहेगा, हाँ या ना, डायमीटर ऑफ अर्थ मुझे पता है ना। ये टीटा क्या है, टीटा है पारलैक्स मेथड है, पारलैक्स एंगल है, तो पारलैक्स एंगल मुझे पता होगा, with the help of parallax method I can calculate the parallax angle, तो ये भी मुझे पता होगा, दिस इज आल्सो नोन, ये भी मेरे लिए नोन है, यस और नो। अब दोनों चीज मेरे लिए नोन है तो ऑब्वियसली बात है, जब दोनों क्वांटिटी मेरे लिए नोन है, सब्स्टिट्यूट करूंगा, I will get the capital D. अब तुम लोग बोलोगे सर कैपिटल डी तो ये वाला डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस तो नहीं है ना वो, और मेरे को ये वाला डिस्टेंस चाहिए। तो बच्चा भाई ये डिस्टेंस इतना बड़ा है ना कि तेरा ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी, ये तीनों के तीनों लगभग सेम रहेंगे, लगभग सेम रहेंगे। तो जितना तेरा ये डी आया ना वही तू बोल सकता है this is nothing but this D. तो तू बोल सकता है भाई अर्थ और उस प्लैनेट या फिर उस स्टार के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना है, वो है capital D. Okay, and this is how you can calculate the distance between earth, मतलब मुझ में और किसी भी स्टार या फिर किसी भी प्लैनेट का अगर मेरे को डिस्टेंस निकालना है तो ये मेथड से मैं निकाल सकता हूं। सिर्फ सबसे पहला काम मेरे को अर्थ का डायमीटर पता होना चाहिए, डायमीटर ऑफ मीटर लिखा मैंने, बताओ डायमीटर ऑफ अर्थ आना चाहिए। हम्म, और मेरे को पारलैक्स एंगल पता होना चाहिए। पारलैक्स एंगल कैसे मिलेगा? By the shifting of method, बराबर एक ऑब्जर्वर, इसलिए देखो ना दो पोजीशन लिया है, यस और नो, ए से लिया है और बी से लिया है। ओके, मतलब ऑब्जर्वर चेंज हुआ है, ऑब्जर्वर चेंज हुआ है विथ रेस्पेक्ट टू उसके पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट भी चेंज हुआ है। जैसे मान लो कि ये तुम्हारा ए है, ये तुम्हारा बी है, एक बार मैंने ये आंख से देखा तो ऑब्जर्वर का पोजीशन कहीं और था, ये आंख से देखा तो ऑब्जर्वर का पोजीशन, ये मतलब मेरा ऑब्जेक्ट का पोजीशन कहीं और चला गया। This method is called as parallax. Okay, और वही मेथड हम लोग यूज करके बड़ा डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, distance between अर्थ एंड बहुत स्टार के बीच में, यस और नो? ओके, वहां पे बहुत अलग-अलग यूनिट यूज करते हैं हम लोग। हम लोग यूज करते हैं 1 AU। And what is 1 AU? 1 AU use होता है generally, uh, distance between earth and sun के बीच में, जितना डिस्टेंस है ना, distance between earth and sun, उसको हम लोग बोलते हैं 1 AU, that is astronomical unit, 1 astronomical unit. हम लोग अगर बहुत ज्यादा डिस्टेंस है तो हम लोग लाइट ईयर यूज करते हैं, 1 light year. Okay, light year is the distance. भाई जितना डिस्टेंस लाइट को एक साल में ट्रैवल करने के लिए लगता है उतने डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, 1 light year distance. Okay, the distance, the distance travel by light in 1 year is called as 1 light year. इसको क्या बोलते हैं हम लोग, 1 लाइट ईयर। ओके, तो तुमको कमेंट करके बताना है, तुम्हारे टेक्स्ट बुक में मेंशन है कि भाई 1 AU का वैल्यू क्या होता है और 1 लाइट ईयर का वैल्यू क्या होता है, that you have to comment. Okay, वो कमेंट करके मेरे को बताना है। ओके, ये है तुम्हारे लिए टास्क। तो अगर तुम वीडियो देख रहे हो तो सबसे पहले इसका वैल्यू मेरे को कमेंट करके बताओ। मैं पावर बता देता हूं, टेन रेस टू फिफ्टीन के आसपास है। ओके, बाकी आगे का वैल्यू तुमको बताना है। सेम इसका भी 1 ईयर क्या होता है वो तो मैंने बता दिया, 1 लाइट ईयर क्या होता है। अब बहुत लोगों को लगता है ना 1 light year is a unit of time, ना ना ना, it is a unit of distance. ये डिस्टेंस नापने के लिए यूज होता है। The distance travel by the light in 1 year, that is called as 1 light year, that is called as 1 light year. तो दोनों का actual value in terms of metre, metre में इसका वैल्यू कितना है ये तुमको कमेंट करके बताना है। क्लियर बात समझ में आ गया? ये होमवर्क है तुम्हारे लिए। क्लियर समझ में आ गया एवरीवन? समझ में आ गया पारलैक्स मेथड क्या होता है? यस और नो? ओके, इसके नोट्स जो है वो तुमको टेक्स्ट बुक में मिल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ मेथड समझो, मेथड समझोगे नोट्स तुमको टेक्स्ट बुक में एज इट इज मिल जाएंगे। ओके, वहां से तुम लोग रेफर कर सकते हो। क्लियर बात समझ में आ गई? समझ में आया आज का टॉपिक? आज हम लोग ने derived quantities, supplementary quantities, parallax method, हम लोग ने कन्वेक्शन ऑफ यूनिट्स की बात की। ओके, तो आज हम लोग ने क्या किया, बेसिक यूनिट वाला पार्ट खत्म कर दिया। नेक्स्ट लेक्चर से we will start with a dimension वाला पार्ट। व्हाट इज डायमेंशन, कहां पे यूज आता है dimension, what is the uses of dimension. Okay, उसके बाद हम लोग बात करेंगे एरर की। ओके, और बेसिकली ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। छोटा चैप्टर है, इजी चैप्टर है, बस कंडीशन ये है कि तुम अभी से ही पढ़ना चालू कर दो। ओके, वेट मत करो रिजल्ट आने का, वेट मत करो। अगर तुमने डिसाइड कर लिया है कि मुझे साइंस करना है तो स्टार्ट फ्रॉम टुडे। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन? चलो, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.